शिक्षक नियोजन में हुई गड़बड़ी की जांच की गई तेज। शिक्षक नियोजन में भले ही अभ्यर्थी अपना जाली प्रमाण पत्र देकर चयनित हो गए हों, लेकिन वे अनजाने तौर पर विभाग का काम बढ़ा चुके हैं। उनमें से जाली प्रमाण पत्र वाले चयनित अभ्यर्थियों को पकड़ने में जिला शिक्षा विभाग का पसीना छूट रहा है। इतना ही नहीं, विभाग इस मामले में एक प्रकार से हार मान चुका है। इस कारण अब उन चयनित अभ्यर्थियों की कुंडली खंगालने के लिए डीएम योगेंद्र सिंह ने तीनों अनुमंडलों के लिए अगल अलग टीम गठित कर दी है। इस कारण अब शिक्षक नियोजन में हुई गड़बड़ी की जांच एक बार फिर से तेज हो गई है। गठित टीम के सदस्य अब शिक्षक नियोजन के हर बिंदु की बारीकी से जांच कर रहे हैं। जांच टीम के सदस्यों ने डीईओ केशव प्रसाद से नियोजन के समय का हर दस्तावेज मांगा है। इस कारण डीईओ ने सभी नियोजन इकाइयों को पत्र लिखकर उनसे मेधा सूची, काउंसिलिंग में चयनित अभ्यर्थियों की सूची, वैसे सभी रजिस्टर व कागजात जो नियोजन के लिए आवश्यक है, देने का आदेश दिया है। डीईओ ने इसके लिए संबंधित नियोजन इकाइयों को मात्र 24 घंटे का समय दिया है। आदेश पत्र जारी कर कहा है कि निर्धारित समय तक हर हाल में संबंधित अधिकारियों के पास सभी प्रमाण जमा करें। राजगीर अनुमंडल क्षेत्र में दिए गए आवेदन में राजार्यन मंटे कुमार, संजीव कुमार व अन्य ने कहा है कि छठे चरण में गलत अभ्यर्थियों व अन्य दोषियों पर कार्रवाई की जाए। अविनाश कुमार सिंह ने कहा है कि संबंधित बीडीओ के द्वारा गलती की गई है, जबकि सरिता सिन्हा ने आवेदन में कहा है कि चयनित दो अभ्यर्थी एक ही प्रतीत होते हैं। इसके अलावा अन्य लोगों ने भी शिक्षक नियोजन में बड़े पैमाने पर गड़बड़ी का आरोप लगाया है। शिक्षक नियोजन व उसमें हुई गड़बड़ी को हिंदुस्तान लगातार प्रमुखता से प्रकाशित कर रहा है। 29 अगस्त को हिंदुस्तान ने छापा था कि डीएम ने माना शिक्षक नियोजन में बड़े पैमाने पर हुई है गड़बड़ी, इस हेडिंग से खबर छापी थी। इस मामले को गंभीरता से लेते डीएम योगेंद्र सिंह ने तीनों अनुमंडलों के लिए चार माइनस चार सदस्यीय जांच टीम गठित कर दी है। Text source livehindustan.com.